हर साल जब भी किसी प्रतियोगिता में सुंदर लड़कियां तीव्र प्रतिस्पर्धों में भाग लेती हैं तो उसे सौंदर्य प्रतियोगिता कहा जाता है। खासकर मिस इंडिया, मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स जैसी प्रतियोगिताओं में कई सुंदर लड़कियां और अप्सरसें हिस्सा लेती हैं। इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेकर खिताब जीतने के लिए वे कई वर्षों तक अपनी सौंदर्य और स्वास्थ्य का ध्यान रखती हैं। इसी तरह इस बार भी दर्शकों में उत्साह भरते हुए मिस इंडिया प्रतियोगिता भव्य रूप से भारत में आयोजित की गई है। इस प्रतियोगिता में 18 साल की युवती मिस इंडिया बनी है। अगर हम विवरण में जाएं, मिस इंडिया 2024 का ताज निकिता पोरवाल ने जीता। मुंबई के फेमस स्टूडियो में हुए ग्रैंड फिनाले में मध्य प्रदेश की 18 वर्षीय की टीवी एंकर निकिता पोरवाल ने जीत हासिल की। उन्हें पिछले साल की विजेता नंदिनी गुप्ता ने ताज पहनाया, जबकि एक और विजेता नेहा धूपिया ने मिस इंडिया साइज उन्हें दी। निकिता ने मार्च 2024 में आयोजित मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। वहीं मिस इंडिया 2024 की पहली रनर अप दादर नगर हवेली क्षेत्र की रेखा पांडे और दूसरी रनर अप गुजरात की आयुषी धोलाकिया रही है। इस भव्य फिनाले में पूर्व मिस इंडिया संगीता बिजलानी ने हिस्सा लिया है। 60 वर्ष फेमिनिया मिस इंडिया प्रतियोगिता में 29 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की लड़कियां ने भाग लिया है। ये लड़कियां न केवल अपनी सुंदरता बल्कि प्रतिभा के साथ भी जन से प्रशंसा प्राप्त कर रही थी। कई राउंड के बाद निकिता पोरवाल ने फाइनल मुकाबले में धमाकेदार प्रदर्शन करके मिस इंडिया का ताज अपने नाम किया है। उज्जैन में जन्म की निकिता पोरवाल ने बड़ौदा विश्वविद्यालय से उच्च शिक्षा। इसके अलावा निकिता को मंच पर रहना बहुत पसंद है और उन्होंने अब तक साठवीं से अधिक नाटक किया है। उन्होंने कृष्ण लीला नामक 250 पृष्ठ का नाटक भी लिखा है। खिताब जीतने के बाद निकिता पोरवाल ने अपनी खुशी सोशल मीडिया पर साझा की। उन्होंने कहा कि मैं इस खुशी में बयान नहीं कर सकती हूँ, मेरे पास शब्द नहीं है। इस जीत पर मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा है। अपने माता-पिता की आंखों में खुशी देखकर मुझे गर्व महसूस हो रहा है। मेरा सफर अभी शुरू हुआ है और मुझे अभी बहुत कुछ हासिल करना है।